नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका संकल्प के YouTube channel Sankalp coaching Ganganagar में। जिसने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकॉन बटन को प्रेस कर लें ताकि जैसे ही संकल्प का कोई भी नया वीडियो अपलोड होता है तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। हमारा पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में अभी हाल ही में किन दो जिलों में सोने के भंडारों का पता चला है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है कि राजस्थान में कौन से दो ऐसे जिले हैं जहाँ सोने के भंडारों का पता चला है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह उदयपुर और बांसवाड़ा। एक क्वेश्चन आता है कि राजस्थान में सोने के सबसे ज़्यादा भंडार कहाँ हैं, तो अपना आंसर होता है बांसवाड़ा। कि बांसवाड़ा में एक स्थान है आनंदपुर भूकिया बांसवाड़ा, कि आनंदपुर भूकिया बांसवाड़ा में राजस्थान में सोने के सबसे ज़्यादा भंडार है। सोना दोहन का कार्य जगतपुरा बांसवाड़ा में किया जा रहा है और नया भंडार उदयपुर और बांसवाड़ा में और मिला है सोने का। राजस्थान में जो सोना निकालने का काम कर रही है वो ऑस्ट्रेलिया की इंडो गोल्ड कंपनी कर रही है। ऑस्ट्रेलिया की इंडो गोल्ड कंपनी के द्वारा बांसवाड़ा में सोने को निकालने का काम किया जा रहा है। तो राजस्थान में सोने के जो सबसे ज़्यादा भंडार हैं वो बांसवाड़ा में है। सोना यानी गोल्ड, कई बच्चे क्लास में भी सोते रहते हैं, तो सोना यानी गोल्ड या क्लास में सोना सब आनंद का ही तो प्रतीक है। तो सोना आनंद का प्रतीक है, आनंदपुर भूकिया बांसवाड़ा। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान के किस शहर में विश्व की सबसे ऊंची शिव मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है? कि विश्व की सबसे ऊंची शिव मूर्ति का निर्माण राजस्थान के किस शहर में किया जा रहा है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है नाथद्वारा। कि नाथद्वारा में अभी हाल ही में विश्व की सबसे ऊंची शिव मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है। इस शिव मूर्ति की ऊंचाई तीन सौ इक्यावन, थ्री फाइव वन, तीन सौ इक्यावन फीट है। इसे 20 किलोमीटर दूर से ही देखा जा सकता है। यह शिव मूर्ति मार्च 2019 तक बनकर तैयार हो जाएगी। इस शिव मूर्ति को मिराज ग्रुप की ओर से तैयार किया जा रहा है तथा इसका मूर्तिकार नरेश कुमावत है। तो इस शिव मूर्ति की खास बात यही है कि ये विश्व की सबसे ऊंची शिव मूर्ति है और इसे 20 किलोमीटर दूर से ही देखा जा सकता है। मिराज ग्रुप की ओर से इसे तैयार किया जा रहा है और इसका जो मूर्तिकार है वो है नरेश कुमावत। तो विश्व की सबसे ऊंची शिव मूर्ति किसके द्वारा तैयार की जा रही है? तो वो नरेश कुमावत मूर्तिकार के द्वारा। कहाँ पर? तो नाथद्वारा के अंदर। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, भारत की पहली तेंदुआ परियोजना की जो भारत की पहली तेंदुआ परियोजना है लियोपार्ड प्रोजेक्ट की शुरुआत राजस्थान के किस शहर से की गई है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है झालाना जयपुर। कि तेंदुआ परियोजना राजस्थान के किस शहर से शुरू हुई? तो इसका सही आंसर है झालाना जयपुर। अगर आपने कभी शुभंकर पढ़े हो तो आप एक शुभंकर पढ़ेंगे कि पाली, कि पाली का शुभंकर कौन सा है? तो तेंदुआ। पाली का शुभंकर तेंदुआ है।
पाली का शुभंकर तेंदुआ है और तेंदुआ परियोजना की बात करें अगर भारत की पहली तेंदुआ परियोजना तो वो है झालाना जयपुर। हमारा चौथा क्वेश्चन है, राजस्थान का पहला biogas CNG plant, biogas CNG plant Rajasthan के किस जिले में लगाया जाएगा या लगाया गया है? तो ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है भीलवाड़ा, कि भीलवाड़ा में राजस्थान के पहले बायोगैस सीएनजी प्लांट की शुरुआत की गई है। इस प्लांट का जो विधिवत रूप से शुभारंभ है वो 17 मार्च को राज्यसभा सदस्य ओम प्रकाश माथुर करेंगे। राज्य में अभी तक सबसे ज़्यादा बायोगैस यानी गोबर गैस के संयंत्र उदयपुर में है। अगर मैं कहूँ कि राजस्थान की पहली या राजस्थान की नई, राजस्थान की नई बायोगैस नीति तो 2010 में बनी थी। राजस्थान की नई बायोगैस नीति 2010 में बनी, राजस्थान की नई बायोमास नीति 2010 में बनी, राजस्थान की नई जल नीति 2010 में बनी, राजस्थान की पहली वन नीति 2010 में बनी, राजस्थान की नई पर्यावरण नीति भी 2010 में बनी। तो पांच नीतियां 2010 में बनी थी, बायोगैस, बायोमास या हम कह दें राजस्थान की पहली वन नीति, राजस्थान की नई पर्यावरण नीति, राजस्थान की नई जल नीति। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, बीकानेर में 12 जनवरी 2019 को किस अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव का आयोजन किया गया? 12 जनवरी 2019 को किस अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव का आयोजन किया गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है 26वां, कि अभी हाल ही में 12 जनवरी 2019 को 26वें अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव का आयोजन बीकानेर के अंदर किया गया। ऊंट महोत्सव बीकानेर में लगता है, ऊंट महोत्सव बीकानेर में लगता है। तो ऊंट अनुसंधान केंद्र भी जोहड़ बीड़ बीकानेर में है। कैमल मिल्क डेयरी भी बीकानेर में स्थित है। कैमल मिल्क डेयरी बीकानेर, ऊंट अनुसंधान केंद्र बीकानेर, ऊंट महोत्सव बीकानेर। पहले राजस्थान का राज्य पशु होता था चिंकारा, आज भी है, और आज एक नया राज्य पशु घोषित किया जा चुका है 19 सितंबर 2014 में ऊंट को। ऊंट को राज्य पशु का दर्जा पशुधन श्रेणी में दिया गया, जबकि चिंकारा राज्य पशु है वन्य जीव श्रेणी में। तो ऊंट को राज्य पशु का दर्जा कब मिला? तो 19 सितंबर 2014 में।
ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? Joharbhid Bikaner. Camel milk dairy Bikaner. ऊंटों के देवता पाबूजी। ऊंट बीमार हो जाए तो पाबूजी के फड़ का वाचन किया जाता है। ऊंट की चमड़ी पर की गई कला को कहते हैं उस्ता कला, जो कि मूलतः लाहौर की राजस्थान में लेके आए थे बीकानेर के शासक अनूप सिंह, और अनूप सिंह का काल उस्ता कला का स्वर्ण काल कहलाता है। हमारा छठा क्वेश्चन है, हाई स्पीड ट्रेनों के लिए राजस्थान में भारत का पहला ट्रायल ट्रैक किस जिले में बनाया गया है? हाई स्पीड के लिए भारत का पहला ट्रायल ट्रैक किस जिले में बनाया गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है जयपुर। कि जयपुर में भारत के अंदर पहला ट्रायल ट्रैक बनाया गया है हाई स्पीड ट्रेनों के लिए। इस ट्रायल ट्रैक की जो कुल लंबाई है वो 40 किलोमीटर है। हमारा सातवां क्वेश्चन है, प्रदेश की किस महिला क्रिकेटर को भारतीय ट्वेंटी ट्वेंटी टी ट्वेंटी भारतीय टी ट्वेंटी महिला टीम में चुना गया है? कि प्रदेश की किस महिला क्रिकेटर को भारतीय टी ट्वेंटी महिला टीम में चुना गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है प्रिया पूनिया। कि प्रिया पूनिया को अभी हाल ही में भारतीय टी ट्वेंटी महिला टीम में चुना गया है। इनका संबंध राजस्थान से है। प्रिया पूनिया का संबंध राजस्थान से है, जिन्हें अभी हाल ही में भारतीय टी ट्वेंटी महिला टीम में चुना गया है। अभी भी जिसने Sankalp coaching Ganganagar YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे अपलोड हो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। तो अब हम चलते हैं आठवें क्वेश्चन पर। आठवां क्वेश्चन है, 17 दिसंबर 2018 को श्री अशोक गहलोत प्रदेश के किस क्रमांक के मुख्यमंत्री बने? 17 दिसंबर 2018 को अशोक गहलोत प्रदेश के किस क्रमांक के मुख्यमंत्री बने? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है 25वें, कि 25वें क्रमांक के मुख्यमंत्री बने थे श्री अशोक गहलोत। मुख्यमंत्रियों की लिस्ट पर अगर नज़र डालें तो राजस्थान में पहला मुख्यमंत्री कौन था? तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि राजस्थान का पहला मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री। अगर क्वेश्चन पूछा जाए पहला मनोनीत मुख्यमंत्री तो भी हीरालाल शास्त्री। राजस्थान का पहला मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री, पहला मनोनीत मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री।
जो मनोनीत था मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री, चौथे चरण में प्रधानमंत्री बनाया गया था। छठे चरण में जैसे ही संविधान लागू होता है तो प्रधानमंत्री का पद मुख्यमंत्री में बदल जाता है और उस समय प्रधानमंत्री होता है हीरालाल शास्त्री। और उसी समय जो प्रधानमंत्री का पद बदला मुख्यमंत्री में, तो राजस्थान का पहला मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री। तो हमारे सामने तीन क्वेश्चन हैं और उनका आंसर हीरालाल शास्त्री है कि राजस्थान का पहला मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री, पहला मनोनीत मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री, पहला प्रधानमंत्री जो मुख्यमंत्री बना हीरालाल शास्त्री। मनोनीत होने वाले राजस्थान में तीन मुख्यमंत्री हैं, हीरालाल शास्त्री, सी एस वेंकटाचारी, जय नारायण व्यास। चुनाव जीत कर जो आया वो था टिक्काराम पालीवाल। तो राजस्थान का पहला निर्वाचित मुख्यमंत्री टिक्काराम पालीवाल। सबसे लंबे कार्यकाल वाला मुख्यमंत्री मोहनलाल सुखाड़िया। सबसे लंबे कार्यकाल वाला मुख्यमंत्री मोहनलाल सुखाड़िया। सबसे छोटे कार्यकाल वाला मुख्यमंत्री हीरालाल देवपुरा। पद पर रहते हुए मृत्यु को प्राप्त पहला मुख्यमंत्री बरकतुल्ला खां। पहला अनुसूचित जाति का मुख्यमंत्री जगन्नाथ पहाड़िया। पहला मुस्लिम मुख्यमंत्री पहला मुस्लिम मुख्यमंत्री बरकतुल्ला खां। राजस्थान की प्रथम महिला मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया। राजस्थान की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री कमला बेनीवाल। हमारा नौवां क्वेश्चन है, चिन्नेवाला टिब्बा के दो नए ब्लॉक्स से पेट्रोलियम गैस निकालने की प्रक्रिया शुरू की गई, यह राज्य के किस जिले में स्थित है? चिन्नेवाला जो टिब्बा है ये राजस्थान के किस जिले से संबंध रखता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है जैसलमेर। अपने पिछले जो करंट का वीडियो था राजस्थान का, उसमें बात हुई थी कि राजस्थान में पेट्रोलियम के चार बेसिन हैं। एक बार फिर हम रिपीट करते हैं कि पेट्रोलियम के राजस्थान में चार बेसिन हैं। पहला है बीकानेर नागौर बेसिन, जिसमें अभी हाल ही में पूनम नामक तेल का कुआं खोजा गया था ऑयल इंडिया लिमिटेड कंपनी के द्वारा। दूसरा जैसलमेर बेसिन, जिसके अंदर दो तेल के कुएं, एक बाघे वाला और एक साधे वाला। फिर उसके बाद में बाड़मेर सांचौर बेसिन, जिसमें सबसे पहला कुआं जहां से क्रूड ऑयल निकला मंगला, उसके बाद भाग्या, उसके बाद ऐश्वर्या यानी एम बी ए, और चौथा है विंध्य बेसिन जिसका संबंध है कोटा संभाग। तो जो चिन्ने वाला टिब्बा के दो नए ब्लॉक्स से पेट्रोलियम गैस निकालने की प्रक्रिया शुरू हुई है, उसका संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो अपने कह सकते हैं जैसलमेर, यानी बाघे वाला साधे वाला आपको याद है। अब अगर करंट के अंदर कोई नई बात और जुड़ी है तो वो अपने कह सकते हैं कि चिन्ने वाला टिब्बा के दो नए ब्लॉक्स।
हमारा दसवां और अंतिम क्वेश्चन, अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में 14 जनवरी 2019 को हुए आतंकी हमले में सामाजिक कार्यकर्ता महिला शिप्रा शर्मा की मृत्यु हो गई। शिप्रा शर्मा का संबंध राजस्थान में किस जिले से है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है जोधपुर। कि जोधपुर से संबंध रखती थी शिप्रा शर्मा, जिसकी अभी हाल ही में अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में 14 जनवरी 2019 को हुए आतंकी हमले में मृत्यु हो गई थी। अगर हम बात करते हैं जोधपुर की, तो जोधपुर, जोधपुर को सूर्यनगरी कहते हैं, मरुस्थल का प्रवेश द्वार कहते हैं, मरु प्रदेश भी कहते हैं, रेगिस्तान का केंद्र भी कहते हैं। जोधपुर, जोधपुर को सूर्यनगरी के उपनाम से भी जाना जाता है। तीन नगरी है देखो, सूर्यनगरी जोधपुर, सुवर्ण नगरी जालोर और स्वर्ण नगरी जैसलमेर। सूर्यनगरी जोधपुर, सुवर्ण नगरी जालोर और स्वर्ण नगरी जैसलमेर। देखिए दोस्तों, आज शनिवार है और जब जीके करंट के अंदर अपना वीडियो शुरू हुआ तो अपनी बात हुई थी कि सोमवार से शनिवार तक रूटीन में एक वीडियो सुबह पाँच बजे आपको मिलेगा। सोमवार से शनिवार तक जो वीडियो मिलेगा उसका संडे को एक टेस्ट होगा। तो कल संडे यानी रविवार को दोपहर एक बजे आपका टेस्ट रहेगा। तो सही एक बजे आपके सामने ये वीडियो अपलोड हो जाएगा, जिसमें अब तक जितने क्वेश्चन हुए वो सब होंगे। तो किस तरीके से हम टेस्ट देंगे, किस तरीके से हम उसको हल करेंगे, ये तो हम कल रविवार को एक बजे ही डिस्कस करेंगे। लेकिन आप बस पूरा ध्यान रखें कि रविवार को एक बजे हमारा टेस्ट है। एक बजे आपको मतलब स्क्रीन पे हाजिर होना है, यूट्यूब उस समय आपको चलाना है, उस समय आपको वीडियो मिल जाएगा। इसीलिए मैं बार-बार आपको कहता हूँ कि sankalp coaching Ganganagar YouTube channel को आप सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास उस समय आप नोट, जो नोटिफिकेशन है वो आ जाए और अपने उन क्वेश्चनों को हल कर सकें। संडे को ही आपको जितने अब तक करंट के अंदर अपने आ, मतलब जो वीडियो डाले हैं उन सब के जो आंसर हैं उसकी जो एक पीडीएफ है वो भी आपको उपलब्ध हो जाएगी संडे को। और बार-बार स्टूडेंट कहते हैं कि संजय सर आप क्लास कब लोगे, आप क्लास, आपकी क्लास नहीं आई अभी। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि होली के जस्ट बाद में जो मंगलवार आएगा उस मंगलवार को मैं अपनी एक क्लास का वीडियो आपको दूंगा जिसमें बिल्कुल राजस्थान का बेसिक टॉपिक होगा, जो कोई भी इंसान चाहे कितनी भी बड़ी तैयारी कर रहा हो, चाहे आरएस की तैयारी कर रहा हो, उन सब के लिए वो एक टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके बगैर राजस्थान की ज्योग्राफी को समझा नहीं जा सकता। तो होली के जस्ट बाद जो मंगलवार आ रहा है, उस मंगलवार को मेरा एक वीडियो अपलोड हो रहा है, आप ज़रूर उसको देखें। अगर आपको पसंद आए तो आगे उसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब इन 10 क्वेश्चनों को हम एक बार वापस रिपीट कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में अभी हाल ही में किन दो जिलों में सोने के भंडारों का पता चला है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है उदयपुर और बांसवाड़ा, कि उदयपुर और बांसवाड़ा में सोने के नए भंडार मिले हैं राजस्थान में। हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है वो है कि राजस्थान के किस शहर में विश्व की सबसे ऊंची शिव मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है? तो राजस्थान के नाथ द्वारा में विश्व की सबसे ऊंची शिव मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, भारत की पहली तेंदुआ परियोजना लियोपार्ड प्रोजेक्ट की शुरुआत राजस्थान के किस शहर से की गई? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है झालाना, जयपुर। हमारा चौथा क्वेश्चन है, राजस्थान का पहला बायोगैस सीएनजी प्लांट किस जिले में लगाया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है, इसका सही आंसर है भीलवाड़ा, कि भीलवाड़ा में राजस्थान का पहला सीएनजी प्लांट लगाया गया है। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, बीकानेर में 12 जनवरी 2019 को किस अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव का आयोजन किया गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है छब्बीसवां, कि छब्बीसवें ऊंट महोत्सव का आयोजन किया गया। हमारा छठा क्वेश्चन है, हाई स्पीड ट्रेनों के लिए राजस्थान में भारत का पहला ट्रायल ट्रैक किस जिले में बनाया गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है जयपुर। हमारा सातवां क्वेश्चन है, प्रदेश की किस महिला क्रिकेटर को भारतीय टी ट्वेंटी महिला टीम में चुना गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है प्रिया पुनिया को। हमारा आठवां क्वेश्चन है, 17 दिसंबर 2018 को श्री अशोक गहलोत प्रदेश के किस क्रमांक के मुख्यमंत्री बने? तो वो 25वें मुख्यमंत्री बने हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है 25वें मुख्यमंत्री। हमारा नौवां क्वेश्चन है, चिन्ने वाला टिब्बा के दो नए ब्लॉक्स से पेट्रोलियम गैस निकालने की प्रक्रिया शुरू की गई, यह राज्य के किस जिले में है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है जैसलमेर। हमारा दसवां और अंतिम क्वेश्चन, दसवां और अंतिम क्वेश्चन है, अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में 14 जनवरी 2019 को हुए आतंकी हमले में सामाजिक कार्यकर्ता महिला शिप्रा शर्मा की मृत्यु हो गई। शिप्रा शर्मा का संबंध राजस्थान में किस जिले से है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है जोधपुर।
अगर दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हमें और सुझाव दीजिए कि हम इसको और बेहतर कैसे बनाएं। अगर आपको लग रहा हो कि इसमें इस चीज़ की कमी है तो आपके जो सुझाव है वो सादर आमंत्रित हैं, आप अपने सुझाव दे सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। हम ये मानते हैं कि अब हमारा जो लाइक का सिस्टम है कि हमें कम से कम रोज़ाना जो करंट का वीडियो है उसके ऊपर 500 लाइक आने चाहिए और वो टारगेट आप पूरा कर सकते हैं दोस्तों। इससे करंट, करंट के जो वीडियो है इसको और बेहतर बनाने में सहायता मिलेगी। तो रविवार को अपना टेस्ट रहेगा एक बजे से, जिसका टाइम रहेगा। अब तक जितने टेस्ट हुए हैं उन सब की पीडीएफ आपको रविवार को मिल जाएगी।